एज you know कि जो आपका farmer law था उसको रिपेल करने का अनाउंसमेंट कर चुके हैं मोदी जी। सो, इसके बारे में ज़्यादा हिस्ट्री डिस्कस नहीं करूंगा, सब कोई को पता है क्या था क्या नहीं था, क्या इशू था। आज बेसिक से बात करते हैं कि इसको रिपेल कैसे किया जाता है, इसको हटाया कैसे जाता है, इस कानून को हटाया कैसे जाएगा। सो, देखो क्या कहना है, अभी तो फिलहाल तो 2021 से ही इस कानून पर स्टे लगा दिया गया था सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। और जो मोदी जी का कहना है वो ये कि विंटर सेशन जो आपका आएगा, आपको पता होगा सेशन तीन होते हैं, तो जब विंटर सेशन जो आएगा उसमें इसको प्रस्ताव करेंगे और इसको रिपील कर देंगे, ऐसा मोदी जी का कहना है। अब देखते हैं इसको किस तरीके से हटाया जा सकता है। हालांकि देखो आपको article 245 of the constitution parliament को ये पावर देता है कि वो लॉ बनाएंगे पूरे देश के लिए, साथ ही स्टेट लेजिस्लेचर को भी पावर देता है कि वो लॉ बना सकते हैं स्टेट के लिए, एक सेम प्रो, अपने प्रोविजन के लिए लॉ बना सकता है। और इसी का यूज़ करते हुए ही आपका लॉ को रिपेल भी किया जाएगा। अब देखते हैं क्या क्या इसके टाइप्स हो सकते हैं जिसके थ्रू किन किन वेज में इसको रिपेल किया जा सकता है, इसको हटाया जा सकता है। तो जो फर्स्ट है आपका वो है through an ordinance. Ordinance pass करके, जैसे रामनाथ कोविंद जी ने, हमारे जो राष्ट्रपति है, उन्होंने ऑर्डिनेंस के थ्रू इस बिल को लाया था और बाद में उसको जैसे सेशन स्टार्ट हुआ उसको एसेंट पास करा लिया गया लोकसभा राज्यसभा दोनों से। फिर उसके बाद ये आपका जो एक्ट बनने का जो प्रोसीजर हुआ वो बन गया। अगर अभी चाहे तो रामनाथ कोविंद जी एक ऑर्डिनेंस पास कर सकते हैं, फिर विद इन सिक्स मंथ उसको पास पार्लियामेंट में लाना होगा और पार्लियामेंट जब उसको पास कर देगा तो वो फिर से एक एक्ट हो जाएगा और उसके द्वारा ये क्या हो जाएगा, हटा दिया जाएगा। उसमें बस ये रहेगा कि इसको रिपील करने की बात की जाएगी तो वो हट जाएगा। सेकंड है थ्रू लेजिस्लेशन। तो लेजिस्लेशन में सिंपल है कि लोकसभा में डालो या राज्यसभा में प्रस्ताव आना चाहिए, उसको प्रेजेंट करना होगा। फिर उसके बाद क्या होगा, राष्ट्रपति इसको जो हमारे प्रेसिडेंट है उसको एसेंट दे देंगे तो ठीक है, वो रिपील हो जाएगा। The third option is Supreme Court. देखो सुप्रीम कोर्ट कब ये बोलता है ना, जब कोई भी एक्ट या कानून सुप्रीम कोर्ट लॉ पे चलेगा, सिंपल है, कॉन्स्टिट्यूशन पे चलेगा। जब उनको लग जाएगा कि नहीं कोई कानून गलत जा रहा है या फिर लोगों की हितों की उपेक्षा उपेक्षा कहते हैं ना, हाँ, उनके अगेंस्ट जा रहा है, लोगों के हितों के अगेंस्ट जा रहा है, then क्या करेगा ना सुप्रीम कोर्ट उसको वॉइड डिक्लेयर कर देगा और वो एक्ट रहेगा वो आपका वैलिड नहीं रह जाता है। उसके बाद एक आता है सनसेट क्लाउज। क्या होता है सनसेट क्लाउज, जरा सा समझते हैं, ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सनसेट मीन्स एक टाइमिंग बाउंडेड बाउंडेशन फिक्स रहेगा किसी एक्ट के साथ, जैसे कि आपका टाडा में आया था, तो मान लो किसी एक्ट के साथ किसी जो कानून है उसके साथ अगर कोई बाउंडेशन है टाइम का, जैसे दो साल का या फिर पाँच साल का, तो वो दो साल पाँच साल के बाद ऑटोमेटिकली आपका क्या हो जाता है, हट जाता है, वो कानून खत्म हो जाता है, उसका एग्जिस्टेंस नहीं रह जाता है। तो उसी तरीके से, हालांकि इसमें तो farmer law में नहीं है, लेकिन अगर चाहे जाए तो this may be the way कि आप इसको ऐड कर दो कि दो साल का ही रहेगा या फिर एक साल का ही रहेगा। हालांकि काफ़ी टाइम तो बीत गया है, लेकिन जो प्रोबेबली जो मोस्ट अप्रोप्रिएट अभी किया जाएगा वो यही है, थ्रू लेजिस्लेशन के द्वारा इसको, जैसे कि मोदी जी कह रहे हैं विंटर सेशन स्टार्ट होगा तो उसमें हम लोग इसको प्रेजेंट करेंगे, उसके बाद जो आपका वोटिंग के थ्रू पास कराया जाएगा, उसके बाद प्रेसिडेंट एसेंट दे देंगे, तो उसके बाद ये जो एक्ट था वो आपका वापस ले लिया जाएगा। सो फाइनली यही था। सो मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा, जय।